Hello and welcome to World Affairs, मैं हूं Prashant Dhawan. So make in India defence के लिए एक बहुत ही अच्छी न्यूज़, फाइनली कई सालों के बाद ये निर्णय बाय the way अटका हुआ था 2016-17 से, मगर 2021 में फाइनली सरकार ने 83 लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट tejas को मैन्युफैक्चर करने का जो कॉन्ट्रैक्ट है, जिसकी अपने आप में वैल्यू है 48,000 करोड़ रुपीस के आसपास, ये कॉन्ट्रैक्ट दे दिया है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड HAL को। और यहाँ पे आप देखेंगे मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के स्पोक्समैन का यहाँ पे ट्वीट है, बहुत ही बड़ा निर्णय लिया है, big make in India deal. इसके बारे में पीएम मोदी से लेकर, अ, होम मिनिस्टर सबने यहाँ पर कहा है कि हमारे प्रेस्टिजियस हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड को मिलेगा 48,000 करोड़ का कॉन्ट्रैक्ट। अब ऑब्वियस सी बात है, इतना बड़ा कॉन्ट्रैक्ट आप किसी सरकारी कंपनी को दोगे तो उनका जो शेयर है वो भी काफी अच्छा परफॉर्म करेगा। और इसी को देखते हुए आज हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का शेयर ऑलमोस्ट 10% उठ गया था। यहाँ पे आप देखेंगे अब HAL का शेयर हो गया है 1000 रुपए से ऊपर का। और इस कंपनी के बारे में मैं आपको अगर बताऊं तो इसके हेडक्वार्टर्स आपको मिलेंगे बैंगलोर में। लोग समझते हैं कि न्यू दिल्ली होगा, मगर हेडक्वार्टर्स है इसके बैंगलोर में। इसको फाउंड किया गया था 81 साल पहले, तब इसका नाम कुछ और था, इसका नाम फिर चेंज किया गया था to Hindustan Aeronautics Limited in 1964। आज के समय इस कंपनी में 28,000 से ऊपर लोग काम करते हैं और चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर है यहाँ पर आर माधवन। सो इस कंपनी के लिए यहाँ पे बहुत अच्छी बात है। एक क्वेश्चन भी बाय the way यहाँ पे मैं आपसे पूछूंगा रिगार्डिंग HAL। Question यहाँ पे आपसे ये है कि जिस तरीके से tejas को मैन्युफैक्चर करेगा HAL, उसी तरीके से आज के समय ये डेवलप कर रहे हैं एक बहुत ही खास प्रोजेक्ट को DRDO के साथ मिलकर। प्रोजेक्ट का नाम है AMCA। आपको ये बताना है कि AMCA इनमें से क्या है। क्या ये एक हाइपरसोनिक मिसाइल है, क्या ये एक फिफ्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट है, क्या ये एक ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट है, या फिर क्या ये एक अटैक हेलीकॉप्टर है? इसका आंसर करिएगा कमेंट सेक्शन में। सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के अंत में। और आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, चाहे SSC, bank, railways, MPPSC, RPSC, आप परचेज कर सकते हैं Unacademy के कोर्सेज। आपको मिलेगी यहाँ पर लाइव क्लास। और जो यहाँ पर प्राइस दिया हुआ है इन कोर्सेज का, ये पे मत कर देना, यूज करो यहाँ पर कोड PD10 और ये होगा आपका price after the discount. So use the code PD10 and start preparing for your exam with Unacademy's live courses. और पेमेंट आप कर सकते हैं through UPI, net banking, cards, you can even pay in parts. So cabinet committee on security, जिसको चेयर करते हैं देश के प्रधानमंत्री, इन्होंने अप्रूव कर दी है ये बहुत ही मैसिव डील। ये डील अटकी हुई थी प्राइस को लेकर। HAL ने कहा कि यहाँ पर नहीं 48,000 नहीं, इससे ज़्यादा प्राइस हम कोट करेंगे ये 83 इंडिजीनियस tejas को बिल्ड करने के लिए। मगर फाइनली यहाँ पे कुछ बातचीत हुई है और अब जो यहाँ पे प्राइस निकल के आया है ये है 48,000 करोड़ रुपीस। इस प्राइस में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड बिल्ड करेगा 73 light combat Tejas MK one A fighter aircraft और 10 होंगे यहाँ पर ट्रेनर एयरक्राफ्ट। ये देखो बहुत बड़ा एडवांटेज है।
जब खुद अपने देश में आप डेवलप करते हो एक एयरक्राफ्ट तो आप उसका नेवी का वेरिएंट, उसका ट्रेनर एयरक्राफ्ट, सब कुछ आप बना सकते हो अपने देश में। और हमारे देश के लिए ये बहुत अच्छी बात है कि ये कॉन्ट्रैक्ट हमारे देश की सरकारी कंपनी को मिला है। नहीं तो अगर फिर से हम इसराइल के पास, यूएस के पास, रशिया के पास जाते तो ये डील हमको इतनी सस्ती ना पड़ती। 73 फाइटर एयरक्राफ्ट्स के लिए आराम से हमको हो सकता है कि 70 से लेकर अस्सी हज़ार करोड़ रुपए भी पे करने होते। अब फॉर एग्जाम्पल इस डील को आप अगर कंपेयर करोगे रफाल डील से तो हमको 36 रफाल जहाज मिले हैं डसॉ कंपनी से फॉर ऑलमोस्ट 60,000 करोड़ रुपीस। आप सोच कर देखिए। हालांकि मैं यहाँ पे ये भी ऐड कर दूं कि रफाल और Tejas कंप्लीटली डिफरेंट हैं, दोनों के काम करने का तरीका डिफरेंट है। Tejas नाम से ही पता लग रहा है, है एक लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट। रफाल इससे काफ़ी बड़ा है, इसको वॉर में यूज़ कर चुके हैं इन द पास्ट। इसमें बहुत सारे एडवांस रेडार्स, मिसाइल्स हैं। Tejas रिलेटिवली अभी न्यू है आप कह सकते हैं, और इसका रोल भी काफ़ी डिफरेंट है। Tejas का प्राइमरली हम इस्तेमाल करेंगे मिग 21 एयरक्राफ्ट्स को फेज आउट करने के लिए। मिग 21 एयरक्राफ्ट आपको पता होगा कि बहुत क्रैश करते हैं, बहुत पुराने भी हो चुके हैं। ये हमने परचेज किए थे रशिया से, और उम्मीद यह है कि आने वाले सालों में हम बहुत सारे Tejas इंडिया में ही बिल्ड करेंगे। और अभी के लिए जो हमारी स्क्वाड्रन स्ट्रेंथ है एयरफोर्स की, जो सिर्फ 30 के आसपास है, इसको इंक्रीज करके कर देंगे 42। और Tejas का देखो मेन काम यहाँ पे होगा बॉर्डर्स को पेट्रोल करना। ऑलरेडी आपको पता होगा कि जो Tejas विमान एयरफोर्स के पास हैं, ये हमने डिप्लॉय कर दिए हैं नियर द पाकिस्तान बॉर्डर। यहाँ पे आप देख पाएंगे 2020 का आर्टिकल है, IAF deploys LCA Tejas along Pakistan border. मगर ये जो डिप्लॉय हमने किए थे ये थे LCA MK1, ये इसका पुराना वेरिएंट है। अब जो हम नए परचेज करेंगे 83, ये है Tejas MK1A। ये बात याद रख लेना। 1A में देखो बहुत ज़्यादा खास बात है, इंप्रूव्ड रेडार है, एयर टू एयर रिफ्यूलिंग है, हवा में इसकी रिफ्यूलिंग आप कर सकते हैं। इसके पास बियॉन्ड विजुअल रेंज मिसाइल्स हैं। तो इससे पहले जो हम Tejas परचेज कर चुके हैं उससे ये काफ़ी ज़्यादा बेहतर वेरिएंट है। और Tejas को आप देखो रफाल से या फिर सुखोई 30 से कंपेयर नहीं कर सकते। इसको अगर कंपेयर करना है तो आपको कंपेयर करना होगा पाकिस्तान और China made J F seventeen Thunder से। हाल ही में आपने सुना होगा, ये काफी हद तक न्यूज में भी है। जे एफ सेवनटीन थंडर भी Tejas की तरह एक लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है, लो कॉस्ट वेरिएंट है इसका, और ये है एक single engine multi role combat aircraft. इसको पाकिस्तान इस्तेमाल करेगा अपनी एयरफोर्स में मिराज 3 और मिराज 5 को रिप्लेस करने के लिए। फ्रांस ने हाल ही में ये कह दिया कि हम लोग मिराज के जो इनको स्पेयर पार्ट्स चाहिए ये प्रोवाइड अब नहीं करने वाले, तो धीरे धीरे अब जो भी इनके पास मिराज बचे हैं इनको ये यूज़ करना बंद कर देंगे, डीकमीशन कर देंगे, और उसकी जगह पाकिस्तानी एयरफोर्स की जो रीढ़ की हड्डी है, बैकबोन है, ये बनेगा जे एफ सेवनटीन थंडर, जिस तरीके से भारतीय एयरफोर्स की बैकबोन बनेगा Tejas. सो अगला क्वेश्चन यहाँ पर यह आता है कि Tejas या फिर Pakistan China made J F seventeen Thunder, इनमें से बेहतर कौन है। देखो पहली बात आपको समझना होगा, अ, इंडिया के पास कंप्लीट फ्रीडम है, tejas हम कितने भी मैन्युफैक्चर कर लें। पाकिस्तान अभी भी जे एफ सेवनटीन थंडर को लेकर चाइना पर काफ़ी हद तक डिपेंडेंट है, तो यही अपने आप में एक बहुत बड़ा डिफरेंस है। उसके अलावा जो वेट कैरी करने की कैपेसिटी है tejas की वो काफ़ी ज़्यादा है compare to J F seventeen thunder. तो tejas ऑल्दो काफ़ी छोटा एक एयरक्राफ्ट है, ये बहुत सारे मिसाइल्स कैरी कर सकता है। इसकी स्पीड भी जे एफ थंडर से ज़्यादा है। tejas की मैक्सिमम स्पीड है ऑफ माक 1.8, वेयर एज जे एफ सेवनटीन की मैक्सिमम स्पीड है माक 1.6। तो हर लिहाज से मैं कहूँगा लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट की श्रेणी में tejas एक बेहतर एयरक्राफ्ट है compare to J F seventeen thunder. और देखो यहाँ पे आपको ये भी अप्रिशिएट करना होगा कि जिस तरीके से tejas को डेवलप किया गया है, स्पेशली इसके एम के वन ए वेरिएंट को, इसमें आप बहुत सारे टाइप के मिसाइल्स इंस्टॉल कर सकते हैं and it is very very flexible in use. ये अपने आप में है एक modern four plus generation fighter aircraft. यहाँ पे आपको मिलता है एक active electronically scanned array radar. ये अपने आप में एक बहुत अच्छा रेडार है, एक साथ करीब 16 टारगेट्स को ये एंगेज कर सकता है। साथ ही साथ यहाँ पे होंगे बियॉन्ड विजुअल रेंज मिसाइल्स, और फिर यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर स्वीट भी होगा, मतलब कि जैमिंग किसमें कैपेसिटी भी है। और सबसे इंटरेस्टिंग बात यह भी है कि इसमें एयर टू एयर रिफ्यूलिंग भी है। देखो tejas ज़्यादातर हमने डिज़ाइन किया है इंडिया में ही या फिर इंडिया के आस कुछ ऑपरेशंस होते हैं उसके लिए। कल को अगर मान लो कि हमको बॉम्बिंग करनी है बीजिंग की, अगेन एक हाइपोथेटिकल सिनेरियो, मगर काफ़ी दूर जाके कई हज़ारों किलोमीटर ट्रैवल करके आपको बॉम्बिंग करनी है चाइना की, तो मोस्ट प्रॉब्ली वहाँ पे आप यूज़ करने वाले हैं रफाल को। मगर इवन दो उस टाइप के अटैक को लीड तो करेगा रफाल, मगर tejas हम वहाँ पर भी भेज सकते हैं एज सपोर्ट। और सिंस इंडिया के रिलेशंस बहुत सी कंट्रीज के साथ बहुत अच्छे हैं, for example Israel, France, even US, तो इसलिए tejas में हमने बहुत सारे यूनिक पार्ट्स इंस्टॉल कराए हैं। फॉर एग्जाम्पल मिसाइल की अगर हम बात करें तो tejas के पास है रफाल कंपनी का। अब ये जो रफाल विमान है उसे कंफ्यूज मत कर लेना, रफाल एक विमान का नाम है जिसको बनाती है French company Dassault. Similarly Rafael advance defence system ये एक कंपनी है इसराइल की, इनका एक बहुत ही अच्छा मिसाइल है बियॉन्ड विजुअल रेंज मिसाइल, ये हम यूज करेंगे tejas के लिए। उसके अलावा हम यहाँ पे R seventy three air to air missile को भी यूज कर सकते हैं। ये भी बात चल रही है कि जैसे ही ब्रह्मोस एन जी हम डेवलप करते हैं तो ये भी हम इक्विप कर सकते हैं विद tejas. अब इसके कंपैरिजन में आप अगर देखो तो जे एफ थंडर के पास इतनी ज़्यादा फ्लेक्सिबल ऑप्शंस है नहीं। पाकिस्तान के जो रिलेशंस हैं विद इसराइल ये काफ़ी ख़राब हैं, तो कल को ये इसराइली मिसाइल्स को यूज़ नहीं कर पाएंगे। ब्रह्मोस जैसा मिसाइल पाकिस्तान के पास अब तक है नहीं, तो इवन मिसाइल कैपेसिटी के हिसाब से आप अगर देखो तो Tejas is much better than J F seventeen thunder. और यहाँ पे एक और बात मैं ये भी ऐड करना चाहूंगा कि इंडिया की अभी भी कोशिश है कि tejas के और ज़्यादा पार्ट्स हम बनाएं इंडिया में और इंडियन टेक्नोलॉजी यहाँ पर यूज हो इन द फ्यूचर। ये बात करी है हमारे रक्षा मंत्री ने, यहाँ पर कह रहे हैं कि the indigenous content of aircraft Tejas अभी के लिए है 50%, जो बिल्कुल मेड इन इंडिया कंटेंट यहाँ पे है, ये है अराउंड 50%।
इसकी संख्या हमको बढ़ानी है टू अराउंड सिक्सटी परसेंट। तो इन द फ्यूचर tejas के बहुत सारे जो पार्ट्स हैं, हो सकता है कि इसका जो रेडार है या कुछ और जो कंपोनेंट्स हैं इसके, वो धीरे धीरे हम कोशिश करेंगे कि इंडिया में बने। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर ये होगा कि all right, so Tejas mark one A है, ये हम लोग कब इंडक्ट होता हुआ देख पाएंगे? देखो ये मोस्ट प्रॉब्ली हो जाएगा 2022 के अंत में, तो 2023-22 के आसपास ये जो एयरक्राफ्ट है ये HAL बहुत हद तक मैन्युफैक्चर कर लेगा और एयरफोर्स धीरे धीरे इनको पार्ट बनाना स्टार्ट कर देगी अपने स्क्वाड्रन्स का। और पहला स्क्वाड्रन जो है इसका ये कंप्लीट हो जाएगा 2024 तक। तो टाइम लगने वाला है, मगर हमारे एयर चीफ मार्शल ने हाल ही में ये भी कहा है कि इन द फ्यूचर भारतीय वायुसेना के पास होंगे 40 एम के वन tejas, 83 होंगे एम के वन ए वेरिएंट वाले जो भी हमने परचेस किए हैं। उसके अलावा एक और वेरिएंट अभी tejas का बन रहा है, tejas एम के टू। ये भी हो सकता है कि 2028-27 के आसपास आपको दिखे in the Indian air force. तो tejas सीरीज के बहुत सारे एयरक्राफ्ट आने वाले हैं and this will be the backbone of the Indian air force. So वापस आते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। देखो tejas तो आ चुका है, मगर भारत यहाँ पे रुकेगा नहीं। अब हमको चाहिए एक फिफ्थ जनरेशन स्टेल्थ फाइटर और ये बना रहा है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड डीआरडीओ के साथ। इसका नाम है AMCA। तो इस क्वेश्चन का तो यहाँ पे आंसर हो गया बी। और यहाँ पे आप देख पाएंगे ये है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का एडवांस्ड मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट। देखने में आपको लग रहा होगा कि ये कुछ एफ थर्टी फाइव जैसा है और जब ये बनकर तैयार हो जाएगा मैं कहूंगा it will be a huge development for India. ये रफाल से भी कई गुना बेहतर विमान होगा और उम्मीद यह है कि 2030 के आसपास ये हो जाएगा तैयार। तो इसी पॉजिटिव नोट के साथ ये है end of this video. Thank you for listening and as always God bless you all.